पीपल्स रिप्रेजेंटेशन एक्ट में अमेंडमेंट करने के लिए एक प्राइवेट मेंबर बिल इंटोड्यूस किया है जो इवी एम से जो चुनाओ होता है उसको बदल करके वापस बैलेट से चुनाओ कराया जाए ये मैंने आज ही आपने मुझे अनुमती दी बिल इं उसी डिजीटल वर्ल्ड की जो कंट्रीज हैं जहां पर जादा डिजिटाइजेशन हैं हमसे जादा आगे हैं विक्सित देश हैं उन सब ने इवी एम्स को मशीन को रद करके वापस बैलेट पेपर पे ही चुनाओ कराये जा रहे हैं और जनता का विश्वास क्यूंकि उठ रहा है बार बार ईवी एम्स के जरीए से जो चुनाओ होते हैं उस पर कहीं शक हो रहा है इसलिए इसमें अमेंडमेंट करने की बहुत ही आवश्यक्ता है मैं मैं इसलिए मैं कहना चाहता हूँ सभापती मौधे की हमारा देश मल्टी पार्टी डेमोक्रेसी है जो सम्विधान के निर्माता थे बाबा साब डॉक्टर भीमराव उम्बेट कर उनके साथी बड़ी सोच समझ के हमने ये संसद्य परणाली उन लोगों ने इस देश को दोग दी है अब मौटी पार्टी डेमोक्रेसी में क्या होगा अभी आप देख रहे हैं पिछले दो दिन से जिस तरीके से मीडिया में चल रहा है गुजरात कर दोड़ा है कि पूरा एक पार्टी ने स्वीप कर दिया पूरे देश में जैसे कोई दूसरी पार्टी है इने क तीन जगह आपकी सरकारे थी गुजरात में भी आपकी सरकार थी हिमाचल परदेश में भी आपकी सरकार थी और दिल्ली कॉर्परेशन में भी आपकी सरकार थी दो जगह आप भारे एक जगह आप जीते लेकिन नेरेटिव ऐसा आप बना रहे हैं कि देश में विपक्ष बचा ही नहीं है तो ये जो है मैं कहना चाहता हूँ आप से सबावती महोदे मैं आपके आवाध्यम से ये कहना चाहता हूँ कि आप जो है देखें ये ट्रेजरी बेंचेस के लोग क्या बीमारी है मतलब इनके एजंडे को जब मैं एक्शबोस करने ख़णा होता हूँ तब ही अगर मैं क्या हूँ अगर मैं यह कह दू तो बात बहुत हल्की हो जाएगी ने आपकी साजिश यह करें एवियम के बाद जीत का है कहीं ऐसा तो नहीं कि छोटी-छोटी बीज-बीज में एक एक जगे जिताते रहो बताते रहो और असली जो है मलाई काटने का जब मौका आए तो आप आते रहो तो इसलिए जा कहना चाहता हूँ अपने विशेपर रहे हैं अब क्या आपके माध्यम से यही कहना चाहता हूँ कि देखे जो जो चुनाव सुधार का कारिका वो होना चाहिए अब क्या हमने देखा इलेक्टरल बॉन्स इलेक्टरल बॉन्स के माध्यम से बई इलेक्टरल बॉन्स सबसे बड़ा भ्रष्टाचार इस देश में चुनाव के अंदर अगर कोई है कोई चीज है तो वो इलेक्टरल बॉन्स के माध्यम से है सभापति महोदे कि इस party को कितना चंदा corporate houses देते हैं, कितना चंदा electoral bond bonds के माध्य हमसे मिलता है कितना चंदा मिलता है ये चोरी का रास्ता हमने यहां से निकाल करके दी दी सबसे पहले अगर चुनाओ सुधार people represented चन एक्ट में amendment होना चाहिए और देखिये, बड़े finance बिल के माध्य हमसे लाए थे, आपकी सरकार electoral bonds को कमाल है, आप चुनाओ सुधार की बात नहीं कर रहे आप जो है कह रहे हो one party rule देश में रहे, इसलिए इस तरीके का बिल, और सभापती मोदे मैं तो आपसे और कहना चाहिए, प्राइवेट मेंबर का individual member का अधिस्वा आप शिक्र समाप करना चाहते हैं, अगली बार बोलना चाहते हैं तो सदन की सदन की अधिस है मती हो, तो कुछ मिनिट में समाप करना चाहते हैं मैं यही कहना, मैं यही कहना चाहता हूँ आपके माध्यम से कि multi-party democracy इस देश में हैं और राष्टे पार्टी बनाने के लिए अगर आप इतनी conditions आप लगा रहें, अच्छा कौन सा फरक पढ़ जाता है राष्टे पार्टी बनने से, अगर multi-party नहीं होती, गुजरात में दो पार्टी नहीं लड़ती ही, तो आज आप यह जशन नहीं बना रहे होते हैं मैं वही कहरूँ, आज आप यह जशन नहीं बना रहे होते हैं और राष्टे पार्टी का मतलब तो काली एक symbol जो है, वो reserve हो जाता है जो निर्दलिये लड़ते हैं, अब यह ग्रह राज्य मंत्री हैं विपक्ष ने कितनी बार मांग करी, हमारे ग्रह राज्य मंत्री हैं मैं आपके माध्यम से, मेरा कहने का मतलब यही है कि चुनाओ के अंदर चुनाओ सुधार होना चाहिए जो पीपल्स रप्रेजेंटेशन एक्ट है लेकिन जिस तरीके की कंडिशन्स का, मैं वो बात, मैं कहना चाह रहा था कि आप तो सरकार है, आपकी सरकार है, ब्रूट मेजोरिटी के साथ यहां सरकार है डेफिनेटली इंडिविज्वल मेंबर्स का अधिकार होता है लेकिन मैं यह देख रहा हूँ तो सरकार भी ला से, आप नेरेटिव सेट कर रहा है आज एक बहुत अच्छी बात आज एक सदन में यह भी हुई कि एक और पिल आया प्राइवेट मेंबर भी पॉपुलेशन के ट्रोल करने के लिए और मुझे खुशी इस बात किये है कि मेरे ऐसे साथ ही ने इंट्रोड्यूस किया जिसके खुद चार बच्चे और वो कह रहा नहीं एक से जादे नहीं होना चाहिए और रूलिज पार्टी का है बीजेपी का है मैं लंबी बात नहीं करूंगा मैं लंबी बात भी करना जा रहा मैं यही कह रहा हूँ कि narrative set करने के लिए आप इस तरीके मैं सभापती मौदे मैं यही कहूंगा कि People Representation Act में amendment होना चाहिए लेकिन चुनाओ सुधार के जो बड़े कारेकरम है उसको मेरी आप के माध्यम से सरकार से यह अपील है कि सरकार बिल लाए एक बड़ा comprehensive बिल लाए जिसमें चुनाओ सुधार का कारेकरम हो यह जो है वन पार्टी रूल का जो सपना यह देख रहे हैं जो हमारे पूरवजों ने जो आजादी दिलाई जो इस सम्मिधान बनाया उसको लगाता डिस्ट्रॉई करने की जो कोशिश कर रहे हैं वो नहीं होनी चाहिए मैं इनी शब्दों के साथ अपनी बात खत्म करते हैं